Welcome students, Bismillahirrahmanirrahim. Our today's topic is the Crucible as a modern tragedy. ये जो ड्रामा हम study कर रहे हैं इसको एक मॉडर्न ट्रेजिडी भी कहा जाता है, लेकिन डिफरेंट क्रिटिक्स के डिफरेंट ओपिनियंस इसके बारे में। कुछ कहते हैं कि ये मॉडर्न ट्रेजिडी नहीं है और कुछ तो कहते हैं कि ये ट्रेजिडी ही नहीं है क्योंकि ये अरिस्टोटल के बताए हुए स्टैंडर्ड पे पूरा नहीं उतरता। क्योंकि अरिस्टोटल ने क्या कहा था कि अरिस्टोटल ने ये बताया था कि यानी जो ट्रेजिक हीरो होता है वो कोई कॉन्स्पिशियस पर्सन होना चाहिए, किसी एमिनेंट क्लास से उसका ताल्लुक होना चाहिए, मतलब कोई किंग हो, कोई प्रिंस हो या कोई एम्परर हो। तो लेकिन क्या है कि जॉन प्रॉक्टर जो हमारा हीरो है वो कोई आम इंसान है, तो वो मॉडर्न मैन जैसा है। तो इसलिए अब study करते हैं कि ये ट्रेजिडी है या नहीं, या फिर ये मॉडर्न ट्रेजिडी है। The Crucible is a modern tragedy written in the context of historical incident of Salem's witchcraft seventeen century. कि ये जो ड्रामा है इसको मॉडर्न ट्रेजिडी कहा जाता है और उसमें सेलिम्स जो रिलीजन जो टाउन था वहाँ पे, उसके वहाँ पे जो जादूगर या काला जादू होता था वो सतारहवीं सदी का, उसके तारीखी हादसात बयान किए गए हैं। But the play highlights the cruelty of McCarthyism and communist trials in America twenty century. इसके अलावा इस प्ले में बीसवीं सदी में अमेरिका में होने वाले पॉलिटिक्स और जो है मज़हब के नाम पे जो ज़्यादतियाँ हुई थी उनके बारे में बताया गया है। The play contains almost all the elements of a modern tragedy. इस प्ले में तकरीबन तमाम मॉडर्न ट्रेजिडी के एलिमेंट्स पाए जाते हैं। Though it is quite different from other tragedies and brings forth a story of historical importance. लेकिन ये दूसरी ट्रेजिडीज से बहुत मुख्तलिफ है क्योंकि इसमें बहुत से अहम जो तारीखी वाक़यात थे वो बताए गए हैं। Yet the protagonist of the play John Proctor shares a lot with a modern man. इसके अलावा जो इस ड्रामा का प्रोटोगनिस्ट है, जो हीरो है जॉन प्रॉक्टर जिसका नाम है, वो बिल्कुल मॉडर्न मैन की तरह है। Miller has blended intellectual, social, moral and psychological problems of a modern man in the character of Proctor. अब प्रॉक्टर के करेक्टर में जो है मिलर ने तमाम क्वालिटीज़, तमाम जो एथिकल कोड्स होते हैं ना, वो तमाम चीज़ें उसने बयान कर दी हैं। There are many arguments whether this play is a tragedy or not. अब बहुत से जो है लोग अपने दलाइल देते हैं कि ये प्ले जो है एक ट्रेजिडी है या नहीं। The left hand critics declares that, अब जो आधे क्रिटिक्स हैं वो कुछ कहते हैं और जो दूसरे राइट हैंड वाले क्रिटिक हैं वो कुछ कहते हैं। The Crucible is not a tragedy as it does not fulfill all the conditions set by Aristotle that the protagonist should be a royal birth and the center of attention of everyone, as it was common in the plays of Sophocles and Shakespeare to be able to rouse the feelings of pity and fear associated to a tragedy. के अरिस्टोटल के जब हमने अरिस्टोटल ने जो स्टैंडर्ड बताए थे ना ट्रेजिडी के लिए, वो उस पर ये पूरा नहीं उतरता, कुछ क्रिटिक्स कहते हैं, क्योंकि जैसा कि सोफोक्लिस का ड्रामा हमने एडिपस रेक्स पढ़ा था, इसके अलावा शेक्सपियर का हमने ओथेलो पढ़ा था, तो उसमें आपने देखा होगा कि जो हीरो होता है वो कॉन्स्पिशियस पर्सन होता है जो कि सबकी तवज्जो का मरकज़ होता है और उसका और उसके फॉल की वजह से, उसकी ट्रेजिडी की वजह से स्पेक्टेटर्स में या रीडर्स में feelings of pity and fear पैदा होते हैं। लेकिन इसका जो प्रोटोगनिस्ट है वो तो आम इंसान है। But this Sorry accusation does not hold much strength, लेकिन इस बात में इतनी भी ताकत नहीं है, इतनी भी पावर नहीं है। As in the world of today kings and princes are not present, क्योंकि आजकल हमारे ज़माने में तो बादशाह और जो प्रिंस जो होते हैं वो नहीं पाए जाते with similar pomp and show के जिनकी बहुत ज़्यादा शान शौकत हो। So the presentation of a royal figure would be unrealistic and fictitious. तो इसलिए इस तरह के रॉयल फिगर को ढूंढना जो है इम्पॉसिबल हो जाएगा। Moreover modern man is not confronted with the supernatural elements like the heroes of classical plays. और ना ही मॉडर्न मैन में सुपर नेचुरल एलिमेंट्स पाए जाते हैं कि उसके उसके साथ जो है कोई जो कह लें कि आप जिन भूत होते हैं या फिर उनके पास कोई बड़ी बड़ी पावर्स होती हैं जिनको वो यूज़ करके जो है अपनी पावर्स जो है उन लोगों को जो अपना गुलाम बना सकते हैं। Rather today man is at war with the society to have a dignified and respectable position in it. आज जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं इसमें हर इंसान को अपना मुकाम बनाने के लिए, एक अपनी रिस्पेक्ट हासिल करने के लिए, अपना एक जो पोजीशन हासिल करने के लिए बहुत स्ट्रगल करना पड़ती है। Now every man is a centre of his own attention. अब हर इंसान की अपनी अहमियत है। The basic problem of modern man is to determine his place in his surrounding. लेकिन आज के इंसान की जो मेन प्रॉब्लम है वो ये है कि वो अपने सोसाइटी में, अपने मुआशरे में अपना सिक्का मनवाए। So the concept of tragedy should be change according to the requirements of time and age. तो इसलिए कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रेजिडी जो है वो हर टाइम में, हर ज़माने में जो है वक्त के साथ साथ बदलता रहता है। Thus a modern tragedy is a tragedy of a layman. तो इसलिए लेमन आम आदमी को कहते हैं कि जो मॉडर्न ट्रेजिडी है वो एक आम आदमी की ट्रेजिडी है। Because a modern man is a layman, क्योंकि आम जो मॉडर्न मैन है ना वो एक आम इंसान है। So the modern tragedy is a tragedy of every man. इसलिए मॉडर्न ट्रेजिडी हर इंसान की ट्रेजिडी हो सकती है, चाहे वो आप हैं या मैं हूँ या कोई भी हमारे सोसाइटी का पर्सन है। Arthur Miller stands head and shoulders high among the modern American dramatist. अब वो जो है अपने कंधे उचकाता है कि जब वो मॉडर्न अमेरिकन ड्रामाटिस्ट से बात करता है, he keenly observe the conflict between aims and objectives of an individual and his social surroundings. अब वो बहुत बारीकी से, बहुत डीपली मुशाहिदा करता है कि क्या कन्फ्लिक्ट, क्या क्लैशेस पाए जाते हैं एक इंडिविजुअल पर्सन और एक सोसाइटी के दरमियान, उसकी सराउंडिंग्स के दरमियान। And beautifully present these conflicts in his play. और इस प्ले में उसने ये तमाम कन्फ्लिक्ट्स को, तमाम क्लैशेस को बहुत अच्छे से बयान किया। In this play he presents the age image of a guilt ridden man. इसमें उसने एक ऐसे इंसान की तस्वीर बयान की है जो कि एक गिल्ट में है, एक शर्मिंदगी में जो है, शर्मिंदगी का सामना है जिसको। John Proctor is a common countryman और फार्मर बाय प्रोफेशन। वो एक आम आदमी होता है, एक आम शहरी है और प्रोफेशन उसका एक किसान का है। He is respected for his uprights and fear for his sharp dealing with hypocrites. अब जो है वो अपने जो उसे इसके अलावा तो कोई खौफ नहीं होता, लेकिन वो उसको जो मुनाफ्कत होती है या इस तरह की जो क्लेवरनेस होती है वो बिल्कुल भी नहीं पसंद। The writer says that in his presence a fool felt his foolishness instantly. Writer उसके बारे में कहता है कि एक कोई उसकी मौजूदगी में कोई जो बेवकूफ़ आदमी होता है ना वो अपनी बेवकूफ़ी को फौरी जो है एडमिट कर लेते हैं। But Proctor also holds guilt on his name. लेकिन प्रॉक्टर जो है उसके उसे ऐसा लगता है कि उससे गलत काम हो गया। He has been sexually involved with a girl, कि उसने एक दफ़ा नाजायज़ ताल्लुकात कायम कर लिए थे एबिगाइल नाम की एक लड़की के साथ। Proctor is deeply repentant on his sin of adultery and betraying his wife. तो वो सारी ज़िंदगी जो है इसी गिल्ट में, इसी शर्मिंदगी में रहता है कि उसने अपनी जो है उस लड़की के साथ गलत किया था और अपनी बीवी को धोखा दिया है। एलिजाबेथ जिसका, जिसकी जो उसकी वाइफ है ना, उसका नाम एलिजाबेथ होता है। He can not come out of this guilt till the end. और वो आखिर तक, इस ड्रामा के आखिर तक वो अब इस गिल्ट से, इस शर्मिंदगी से बाहर नहीं आ पाता। And feels that his salvation is not possible. और उसे लगता है कि उसके गुनाह की मुआफ़ी जो है वो उसको नहीं मिल सकती। And that he can not climb up the altar step with the dignity of righteous people. और वो जो है एक अच्छा इंसान बन के या नेक लोगों की लिस्ट में नहीं आ सकता। Considering his statement to Elizabeth, वो एलिजाबेथ से कहता है let them never lie die now to keep their souls. It is a, uh, pretence for me, a vanity that will not blind God or keep my children out of the wind. चाहे तो आप ये कोटेशन स्किप कर दे, थोड़ी लेंथी है। But he reaches a dignified position through proper decision in the end. Thus the attention of the playwright is the moral choice of the Proctor. अब जब राइटर ने, arthurmiller ने इसको, इसके करेक्टर को चूज किया ना, तो वो एक बिल्कुल जो परफेक्ट मॉरल पिक्चर होता है ना वो देना चाहता है। The though he is a sinner, बेशक वो गुनाहगार है, yet he is a man of good conscience, लेकिन वो एक अच्छे ईमान वाला, अच्छा ईमानदार आदमी है। It is also to be noted that in Miller's play the catastrophe rises from some sexual sin. अब क्या है कि इस प्ले में यानी जो अ, अ, वो कैटास्ट्रॉफी कहते हैं आफत को या किसी बला को, वो एक जो है सेक्सुअल सिन की वजह से जो, जो है खड़ी होती है या स्टार्ट होती है। In fact he wants to enhance the importance of family life. इसके अलावा वो फैमिली लाइफ की अहमियत को भी वजाहत करना चाहता है। If the rules of marriage are not abided by the downfall is sure, कि अगर कोई इंसान एक शादीशुदा होने के बाद नाजायज़ ताल्लुकात अगर कायम करता है तो उसका डाउनफॉल, उसकी ट्रेजिडी कंफर्म है। To come in one or the other way, वो अब उसके सा-, उस ट्रेजिडी के सामना उसको किसी भी तरह से करना पड़ सकता है। Miller says I can not live apart from society, वो कहता है कि मैं सोसाइटी से दूर नहीं रह सकता। He thinks that moral honesty can not be separated from a commitment to the society, और वो कहता है कि मॉरल ऑनेस्टी जो एक इंसान की अखलाकियात की ईमानदारी होती है उसको सोसाइटी से अलहदा नहीं किया जा सकता। तो a man and the environment do not merely interact yet they are the part of each other, क्योंकि मैन को और माहौल को एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना नहीं पड़ता, वो ऑलरेडी एक दूसरे का पार्ट होता है। इंसान जो है वो सोसाइटी का पार्ट है और सोसाइटी जो है वो इंसानों से मिलके बनी है। Yet they are the part of, uh, each other. A fish is in water and the water is in fish. जैसा कि जो मछली पानी से होती है और पानी मछली से होता है। Miller implies this dictum to every human being and proves it through the, the, his protagonist that every person has to live in harmony with his surrounding. तो वो arthurmiller जो है प्रो-, अपने प्रोटैगनिस्ट जॉन प्रॉक्टर के करेक्टर के ज़रिए हमें ये बताना चाहता है कि हर इंसान को इस सोसाइटी में रहते हुए अपने माहौल के मुताबिक खुद को ढालना चाहिए। Proctor has been presented as a rebel of society. Proctor जो था ना उसने खुद को आइसोलेटेड कर लिया था, वो तमाम मामलात से खुद को दूर रखना चाहता था। He leads a life of isolation, वो तनहा पसंद था, partly because of his shame, अपनी शर्मिंदगी की वजह से, and partly because of his stubborn manner and his isolation and inactivity becomes his flaw. और उसका यही जो ज़िद्दीपन है और उसकी जो आइसोलेशन थी ना उसके फ्लॉ का, उसकी ट्रेजिडी का सबब बनती है। At first Proctor denies the importance of society, stays away from the trials of witch Hunt and even during his trial take selfish decision to save his life. क्या है कि वो शुरू से ही प्रॉक्टर जो होता है ना वो सोसाइटी से दूर भागता है वो, और जो है वहाँ पे होने वाली जितनी भी उनकी एक्टिविटीज़ थी, वो जादू था या फिर शिकार था ना, उन सब चीज़ों से वो नफ़रत करता था। और उसने खुद की अपनी जान बचाने के लिए भी जो था ना एक खुदगर्ज जो था फैसला लिया था जब उसने एबिगाइल की जो सच्चाई थी वो सबको बता दी थी। But later he has to accept that he is nothing without his surrounding. लेकिन बाद में उसको इस बात को कबूल करना पड़ता है कि वो अपनी सोसाइटी के, अपना सराउंडिंग के बगैर कुछ भी नहीं है। He realizes what he owes to his neighbours. वो महसूस करता है कि उसके हमसायों की उसके लिए क्या अहमियत है। He knows that his acceptance of being a witch would greatly demoralize the people. वो कहता है कि अगर मैं ये कबूल कर लेता हूँ कि मैं एक witchcraft, एक जादूगर हूँ, तो ये लोगों को डिमोरलाइज करेगा, उनको बेट्रे करेगा। They would not fight against this brutal act, और वो उसके खिलाफ जो है कोई एक्शन नहीं लेंगे। I blacken all of them when uh, this my confession is nailed to the church. Every day they hang for silence. Miller present self discovery of his protagonist within the all action of the play. इसके अलावा उसने सेल्फ डिस्कवरी के इंसान खुद के बारे में कैसे जानता है उस वो भी बताने की कोशिश की। The self quest of Proctor's begins when Elizabeth repeatedly pleads him to जज हिमसेल्फ। अब उसकी जो है सेल्फ क्वेस्ट यानी खुद के बारे में जानना या खुद के बारे पे गौर फिक्र करना तब शुरू होता है जब एलिजाबेथ उससे बार बार उससे रिक्वेस्ट करती है कि वो अपने बारे में जो है गौर फिक्र करे। He has lost faith in his goodness. वो खुद अपने अच्छाई से उसका एतबार जो था वो उठ चुका था। And needs some outer action to invoke him to a certain decision. और उसको जो है अपने फैसले को पे कायम रहने के लिए, अपना कोई भी फैसला करने के लिए कुछ आउटर एक्शंस की ज़रूरत थी, कुछ आउटर फोर्सेस की ज़रूरत थी। But when Elizabeth pushes him to take his decision and then he ask for a divine help and cries out. तो वो क्या कहता है कि वो जो है चीख उठता है, रो पड़ता है, क्योंकि उसके साथ जो है वो चीज़ें उसे उस गुनाह की सज़ा मिल मिल रही होती है जो कि उसने कभी किया ही नहीं होता। And soon he gets answer, जल्दी उसको जवाब मिल जाता है। In the final moments of the his life he realizes that he has not yet lost all his virtue. लेकिन आखिरी लम्हात में जाके उसको महसूस होता है कि उसने अपनी तमाम वर्चू, तमाम नेकियां नहीं खो दी थी। For at least he knows his responsibility towards his neighbour. उसको अपने हमसायों के को लेके उसकी क्या जिम्मेदारियां हैं वो अच्छी तरह से पता थी। ही अटर्स, वो कहता है, I do not think I see some shred of goodness in John Proctor. On a broader level the Crucible is also a social tragedy. तो ये एक सोशल ट्रेजिडी भी है। Miller describes now describes how innocent people are mercilessly convicted and murdered in other order to save an ideology. कि मिलर जो है ये बताना चाहता है कि किस तरह से सोसाइटी में या किसी मुआशरे में आइडियोलॉजी को या किसी नज़रिए को बचाने के लिए कैसे जो मासूम लोग होते हैं, जो कि बेगुनाह लोग होते हैं, उनको बेरहमी से मार दिया जाता है या फिर निशाना बनाया जाता है। By the time of setting of the play Puritan church and government was losing control over individual. यानी ये जिस टाइम में ड्रामा लिखा गया ना, वहाँ पे जो लोग थे, गवर्नमेंट थी ना, वो चर्चेस पे और लोगों की ज़िंदगी पे जो कंट्रोल थी वो उनका नहीं था इतना, उनकी इतनी सख्ती नहीं थी। This is because of the corruption of priest. ये इसकी कुछ वजूहात थी कि शायद जो वहाँ के प्रीस्ट होते थे वो करप्शन किया करते थे। Presented by Paris in the play, जैसा कि उसका जो है पेरिस जो है ना, उस वो बेटी का जो फादर होता है, क्योंकि वो भी एक सिंसियर वजीर नहीं होता। The worldly vanity and hellish sermons of such priest take place away from the church. और इस तरह के जो प्रीस्ट के जो खुतबे होते हैं ना, फिर वो लोगों को मजहब से दूर ले जाते हैं। So church has an ever increasing fear of losing authority over the masses of the people. तो ये जो चर्च थे ना, वो लोगों की ज़िंदगी पे इनकी कोई अथॉरिटी नहीं थी, ये लोगों की इस्लाह के काम नहीं थी आ रहे। And this fear actually becomes the root cause of such widespread bloodshed. और यही वजह थी कि यानी इन मज़हब से दूर होने की वजह से वहाँ पे इतना ज़्यादा खून खराबा होता था। Thus Puritan church and government make desperate attempt to hold the people in their grip by using their quotation of Bible which says. तो उन्होंने जो था लोगों को कंट्रोल करने के लिए जो ज़्यादतियाँ करना शुरू कर दी थी। तो shalt not suffer witch to live. However, this attempt proves fertile but deadly, uh, which instead of shifting the minds of people towards the Puritan church causes their death and destruction. लेकिन उन्होंने तो इसलिए किया था कि लोगों पे कंट्रोल बन जाएगा और लोग जो है वो सीधे रास्ते की तरफ आ जाएंगे, लेकिन उनकी ये जो कोशिश थी वो नाकाम रही और लोग जो थे वो सुधरने के बजाय वहाँ पे मौत और डिस्ट्रक्शन थी बहुत ज़्यादा हो गई थी। दस ये कंक्लूजन करेंगे। Thus Miller's play is taken on an allegorical level. Allegorical allegory के बारे में आपने पहले भी पढ़ा था, आपको याद होगा गुलिवर ट्रैवल जो था वो एलेगरी था, मतलब जो टू लेवल स्टोरी होती है अपेरेंटली कि जिसके कुछ और मीनिंग होते हैं और इनर इनर लेवल पे उसके कुछ और मीनिंग होते हैं। For though today subjects have changed so far but the subject matter is ever the same. कि मौजू बेशक चेंज हो जाए लेकिन जो सब्जेक्ट मैटर होता है वो सेम रहता है। The individual is bound to society in the same way. कि आज हमारे मुआशरे में भी ऐसे ही है कि हर इंसान को अपने मुआशरे को देखना पड़ता है। हम हम हमें जो है कुछ भी करने से पहले लोगों के बारे में सोचना पड़ता है कि लोग क्या कहेंगे। As John Proctor is in the play, जैसा कि जॉन प्रॉक्टर इस प्ले में है। While the authorities are as furious and anxious to hold their power as the Puritan church and government in Salem. और हमारी जो अथॉरिटीज़ हैं, हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं, तो वो भी उसी तरह की है जैसा कि सेलम में पाई जाती थी। I hope so कि आपको समझ आ गया। कोई भी कन्फ्यूजन हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।